हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे सर्दियों में स्पेशल सा बनने वाला एक पास्ता soup. ये मेरे स्टाइल का पास्ता है फ्रेंड्स, मैं तो हर बार इसको बनाती हूँ, मुझे बहुत पसंद आता है। विंटर्स होती है ना तो ये पास्ता soup इतना टेस्टी लगता है खाने में और एकदम झटपट बन जाता है ना, सर्दियों में बनाने का मन नहीं करता है, लेकिन ये soup ना इतना जल्दी झटपट से बन जाएगा और इतना न्यूट्रिशियस है, एक्स्ट्रा ऑयल कुछ नहीं पड़ा है और इतना टेस्टी लगता है खाने में कि बच्चे बड़े सब मांग मांग के ज़रूर खाएंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं Shaifali Saxena आप सबका स्वागत करती हूँ अपने कुकिंग चैनल TheCookingAdda पर। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। तो चलिए इसको हम बना लेते हैं झटपट से। तो यहाँ पे एक मैंने कढ़ाई गरम कर ली है, उसमें मैं एक टुकड़ा डाल रही हूँ बटर का और इसके साथ साथ एक चम्मच ऑयल डाल दिया है मैंने। तो बटर बिल्कुल ऑप्शनल है और ऑयल बहुत ही कम मैंने यहाँ पे डाला है ताकि जो बटर है वो जलने ना पाए। तो अब मैं जल्दी से डाल लेती हूँ यहाँ पे लहसुन। तो चार लहसुन की कलियाँ मैंने बारीक चॉप कर ली हैं और इसको मैं इसमें ऐड कर देती हूँ और इसको भी हम जल्दी से चला लेते हैं ताकि जलने ना पाए। इसके साथ साथ अदरक आप इसमें डाल लीजिए और इसको भी आप चला लीजिए। तो अदरक का टुकड़ा मैंने छोटा सा यूज़ किया है, लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो बस इसको आप थोड़ा सा इसको चला लें तो ये जलने ना पाए, बस इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक प्याज है और यहाँ पे दो हरी मिर्चें हैं और जो है छोटी सी मैंने मतलब दो चम्मच लेके शिमला मिर्च भी ली है, लेकिन अभी मैं यहाँ पे प्याज और हरी मिर्चें डाल रही हूँ इस तरीके से। और इसको अब आप चला लीजिए अच्छे से। बस हमें प्याज को इतना पकाना है कि थोड़ा सा ये हल्कापन आ जाए इसमें, ब्राउन नहीं होना चाहिए। और साथ साथ मैं यहाँ पे शिमला मिर्च भी डाल देती हूँ जो दो छोटी चम्मच है। तो इन सब चीज़ों को बारीक बारीक काटेंगे तो soup में और ज़्यादा मज़ा आएगा। तो बस मैंने हल्का सा इसको सौते कर लिया है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ टमाटर की प्यूरी, जो दो टमाटर अच्छे लाल गाढ़े टमाटर मैंने ले लिए थे और उसको मैंने पीस लिया इस तरीके से, ज़रा सा पानी डाल के। और अब मैं इसको डायरेक्टली इसमें डाल रही हूँ। तो अब आप देख रहे होंगे कि मैंने इसको छाना नहीं है, मैंने डायरेक्टली इसमें ही डाला है क्योंकि जो टमाटर है वो मैं ऑलरेडी पीस चुकी हूँ, मुझे छानने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरीके से जब ये थोड़ा सा पके तब आप इसको चला लें। तो टमाटर का बस हल्का सा कच्चापन जो बचा होता है टमाटर में वो चला जाए, बस हमने इतना ही इसमें पकाना है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच नमक का, ताकि जो जितने भी ये मसाले हैं ना ये अच्छे से पक जाएं। तो अभी हम सिर्फ नमक डालेंगे और इसमें मैं डाल रही हूँ तीन बड़े कप भर के पानी। तो soup की क्वांटिटी अच्छी हो जाएगी, मतलब तीन से चार लोग ले सकते हैं।
और इसको मैंने भर के पानी डाल देती हूँ अच्छे से। तो कलर भी एकदम बढ़िया सा आ गया है। हमने फूड कलर वगैरह कुछ यूज़ नहीं किया, खाली जो टमाटर आजकल आ रहे हैं ना, हाइब्रिड वाले टमाटर आ रहे हैं, अच्छे लाल होते हैं, वो यूज़ करें हैं। तो अब मैं यहाँ पे एक कटोरी डाल देती हूँ ये मैक्रोनी का और इसको हम इस तरीके से थोड़ा सा चला लेते हैं और इसको मैं ढक के पकाऊंगी लगभग पाँच मिनट के लिए मीडियम हीट पे। पाँच मिनट के बाद हम ज़रा देख लेते हैं कि जो पास्ता है ये अच्छे से पका है कि नहीं पका है। बेसिकली हमें पास्ता पकाना है या ये जो मैक्रोनी हमने डाली है वही पकानी है इसमें। तो ये देखिए मैं इसको चेक कर लेती हूँ, ये हल्की सी टूट रही है और ये देखिए अच्छे से पक गई है। और ये जो soup में गाढ़ापन होता है ना, वो भी फ्रेंड्स सिर्फ इसी वजह से आ जाएगा। जो हमने मैक्रोनी डाली है ये पकेगी, इसका जो स्टार्च निकलेगा थोड़ा बहुत वो गाढ़ापन दे देगा। तो यहाँ पे मैंने एक चुटकी डाल दी है जो ये क्रश की हुई लाल मिर्च होती है, और इसको मैं थोड़ा सा काली मिर्च भी डाल रही हूँ। इस तरीके से जब फ्रेश डालते हैं तो मुझे अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इस तरीके से डालती हूँ। और अब मैं यहाँ पे ओरिगानो डाल रही हूँ। ओरिगानो सीजनिंग जैसे मिल जाती है मार्केट में, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप नहीं भी डालिए। और चाहें तो आप तुलसी के जो पत्ते होते हैं, घर में तुलसी होती है, अब वो तुलसी के पत्ते भी कट करके इसमें डाल सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर भी आ जाता है और तुलसी के तो गुण इसमें आ ही जाएंगे। तो अब बस आपको इसे अच्छे से चलाना है। लास्ट में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ धनिया, ताकि इसका फ्लेवर और दुगना हो जाए, एकदम बढ़िया सा हो जाए। तो ये मेरा all time favourite macroni soup है जो मैं हर बार बनाती हूँ। हर दूसरे तीसरे दिन मैं इसको ज़रूर बनाती हूँ क्योंकि इतना टेस्टी लगता है, एकदम फिलिंग है बिल्कुल। और बच्चा हो चाहे बड़ा हो, हर किसी को बहुत पसंद आता है ये। तो विंटर्स में तो ये बनाना बनता ही है फ्रेंड्स, और एकदम इतने जल्दी बन जाता है। और लास्ट में मैंने यहाँ पे हरा प्याज ऊपर से जैसे इस तरीके से डाल दिया है, तो दिखने में भी बहुत बढ़िया लगेगा। आप चाहें तो इस पर थोड़ा सा बटर भी लगा सकते हैं। तो ये हो गया रेडी मेरा इंस्टेंट सा बनने वाला macroni soup. तो आपको रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और मुझे ज़रूर बताइए, कमेंट करके बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। Happy winters.